स्री सिवाय नमस्तु भ्याम दोस्तो अगर आप बेल पत्री तोड़ने जाते हैं या आप बेल पत्री तोड़ते हैं तो ये वीडियो बहुत ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आप बहुत छोटी छोटी ऐसी गलती करते हैं जिससे आपको पाप भी लगता है पूजिस्यू पुराण की कथा को सुनकर ही आपको समझाने की कोशिस कर रही हूँ बहुत ध्यान से सुनिएगा वैसे ये वीडियो किसी उपाय की नहीं बलकि एक छोटी सी जानकारी की है जिससे आप गलती ना करें बेल पत्री तोड़ते समय एक छोटी सी भी गलती कर देने मातर से आप पाप के भागिदार हो जाते हैं तो जब भी आप बेल पत्री की पत्ती तोड़ने के लिए पेंड के पास जाएं तो एक बात का ध्यान जरूर रखना कि पत्ती आप यहां से तोड़ना बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब उनको 11, 21, 51, 108 पत्ती चरहानी होती है तो वे यहां से इस डंडी को तोड़ लेते हैं जिससे उनको 8 यह 10 पत्ती साफ में मिल जाती हैं और घा जाकर वहां अलग-अलग कर लेते हैं लेकिन यह गलती जितने भी लोग करते हैं आपको पता नहीं लेकिन आपको बहुत बड़ा पाप लगता है ऐसे पत्ती तोड़ने से कुल की ब्रधी नहीं होती अब सोचो जब आप यहां से बेल पत्र के पेड़ की डंडी तोड़ देते हैं तो पेड़ की डाल की ब्रधी वहीं से खत्म हो जाती है तो जब आप बेल की पेड़ की ब्रधी रोग देंगे तो पेड़ की सराप से आपकी कुल की ब्रधी बंद हो जाएगी मतलब ऐसा करने वाले के घर में संतान नहीं पैदा होंगी उनकी घर की औरते संतान हीन हो जाएंगी साथ ही साथ उनकी घर की तरक्की बंद हो जाएगी धन का आवगवन भी बंद हो जाएगा एक बात और याद रखना जब भी आप बेलपत्र तोड़ने के लिए जाएं तो याद रखेगा कि वो दिन सोमार का नहीं होना चाहिए सोमार के एक दिन पहले ही बेलपत्री को तोड़ कर रख ले सोमार के दिन भूल कर भी बेलपत्री की पत्ती को न तोड़े दूसी बात ये कि जब भी बेलपत्री तोड़े तो यहां से ही तोड़े दंडी बिलकुल भी न तोड़ें आप आराम आराम से पत्तियों को ही तोड़ें दोस्तों सास्त्रों के अंसार अगर आपके पास सिवलिंग पर चढ़ाने के लिए बेल पत्र नहीं है तो आप मंदिर से ही दूसरों की चढ़ाएवे बेल पत्र को उठा कर धोलें और फिर उसको भागवां से उपर चढ़ा दें ये उतना ही पूंजनिये माना जाता है जितना की एक बेल पत्र की पेर से बेल पत्री को तोड़ना दोस्तों ये जान लीजिए कि एक बेल पत्र छे महिने तक बासी नहीं होता है तो दोस्तों ये छोटी छोटी बाते ऐसी होती है जो आपको जानना बेहर जरूरी होता है और साथ ही जो प्यारी प्यारी आखे मेरा वीडियो देख रही है उनका बहुत बहुत धन्यवाद